नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। INDEX FUND और तरह तरह के जो EQUITY FUND है, small cap, large cap, mid cap और फ्लेक्सी कैप, ये जो तरह तरह का फंड है उस पर INVEST करिए या फिर INDEX FUND पे INVEST करना सही रहता है। अब देखो, INDEX FUND में बहुत सारे जनों का व्यू अलग-अलग होता है, लेकिन मैं इस वीडियो में मेरा पॉइंट ऑफ व्यू से समझाने की कोशिश करूंगा। ज़्यादातर केस में ये देखा गया है कि INDEX FUND से ज़्यादा अदर्स जो EQUITY FUND है, जैसे कि mid cap, small cap, large cap, तो ये INDEX FUND को बीट कर देता है, यानी कि INDEX FUND से ज़्यादा रिटर्न ये सब अदर्स जो EQUITY FUND वो बना लेता है। और इसको समझने के लिए कि एक अच्छे से मेरे को जब ध्यान में आया, एक अच्छा सा एग्जाम्पल मैंने ढूंढ के लाया हूँ। ड्रीम इलेवन की टीम जब बनाते हो, सभी लोग तो ड्रीम इलेवन के नाम तो सुनते ही होंगे और सुने भी होंगे। और यहाँ पर जब दो टीमों की मतलब पकड़ लो कि बीच में खेल हो रहा है इंडिया ऑस्ट्रेलिया, तो वहाँ पे इंडिया एक इंडेक्स है और ऑस्ट्रेलिया एक इंडेक्स है। लेकिन आप जो खुद बना रहे हो टीम, ड्रीम इलेवन पे तो खुद का बनाना पड़ता है ना, तो वहां पे आप ये आपका इंटेंशन क्या रहता है कि मेरा टीम बेस्ट परफॉर्म करे, चाहे वो इंडिया से हो ऑस्ट्रेलिया से हो, इससे फर्क नहीं पड़ता ना। EQUITY FUND, others equity index के अलावा अदर्स EQUITY FUND में कुछ ऐसा ही होता है। ड्रीम इलेवन पे जब आप खुद का एक टीम बनाते हो तब इंडिया से कुछ प्लेयर सिलेक्ट करते हो, ऑस्ट्रेलिया से कुछ प्लेयर सिलेक्ट करते हो जो कि अच्छा खेलता है, ताकि आपका टीम अच्छा परफॉर्म करे और आपको एक अच्छा खासा विनिंग अमाउंट मिल जाए, ठीक है। लेकिन आप इंडिया और इंडिविजुअल इंडेक्स के बात करें, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, कोई भी एक टीम तो हारने वाला है ना, तो आप वो चाह कर भी उसको जिता नहीं सकते हो at the end of the match, ठीक है। लेकिन आपका अगर टीम अच्छा परफॉर्म कर जाए, सभी जो चुन चुन के ले हो अपने प्लेयर, तो उससे आपको फर्क नहीं पड़ता, चाहे इंडिया जीते चाहे ऑस्ट्रेलिया जीत जाए, ठीक है। तो उसी तरीके की यहाँ पे sharemarket में म्यूचुअल फंड में भी बिल्कुल ऐसा ही होता है, बिल्कुल एकदम सेम टू सेम तो नहीं कहूंगा, हालांकि ड्रीम इलेवन वगैरह पे थोड़ा बेटिंग वगैरह है उससे बिल्कुल भी मैं सपोर्ट नहीं करता, ऐसा कोई बात नहीं, जस्ट मैं एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ। INDEX FUND में क्या होता है, आप चाहे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स की बात कर लो, पचास इंडेक्स है, पचास कंपनियां हैं, ठीक है। तो उस कंपनी में अगर कोई भी मान लो अभी H D F C fund जो बैंक है वो थोड़ा अंडर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन उसको आप निकाल नहीं सकते, निकाल के कोई अच्छा स्टॉक्स उसके जगह रिप्लेस नहीं कर सकते, या फिर उसका वेटेज, हाँ वेटेज घटा सकते हो लेकिन उसको निकाल नहीं सकते क्योंकि वो इंडेक्स के अंदर है। लेकिन जो पर्सनलाइज्ड जो भी मतलब इक्विटी, EQUITY FUND है, जैसे तरह तरह के जो कंपनियों का large cap, mid cap, small cap, flexi cap होता है, तो वहां पे एक मैनेजमेंट होता है और मैनेजमेंट सभी स्टॉक स्क्रीनिंग करते हैं, वेटेज घटा देता है, मतलब बढ़ा देता है और कोई एक फंड को पूरा का पूरा रिमूव कर सकता है। उनके पास वो फ्लेक्सिबिलिटी रहता है कि जैसे ही कोई स्टॉक्स अंडर परफॉर्म कर रहा है, कोई स्टॉक्स बहुत दिनों से उनको लग रहा है कि ये स्टॉक्स आगे जाके नहीं चल सकता है, हालाँकि वो मतलब अच्छा स्टॉक है लेकिन वो चल नहीं सकता दो तीन महीने के लिए, ऐसा कुछ न्यूज़ आ गया, ऐसा कुछ सिचुएशन आ गया, तो वहाँ पे क्या है ना कि फंड जो इंडेक्स के अलावा और जो अदर सिक्योरिटी है वहाँ पे मैनेजर को ये फ्रीडम रहता है, ये फ्लेक्सिबिलिटी रहता है कि वो रिमूव करके कोई दूसरा कंपनी लेके आ सके ताकि उसका फंड, खुद का बनाया हुआ फंड अलग सा परफॉर्म करे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ज्यादातर केस में देखा गया, मैंने वीडियो के पहले भी बताया, ज्यादातर केस में देखा गया है इन तरीके के फंड जो है, जो कि एक मैनेजमेंट के अंदर होता है, तो ये जो INDEX FUND है उसको बीट कर देता है। अब देखो, अगर आप आपके लिए आप पैसा INVEST कर रहे हो किसी एक फंड पे, वहां पे कोई एक मैनेज कर रहा है उस फंड को, तो उसके लिए तो कुछ चार्ज होता है, लेकिन म्यूचुअल फंड में बहुत ही मिनिमल चार्जेस होता है। चार्जेस की अगर बात करो, INDEX FUND में कोई मतलब ऐसा बहुत बड़ा चार्जेस नहीं होता है, एग्जिट लोड तो नील है पूरा का पूरा INDEX FUND में ज्यादातर जो है, और एक्सपेंस रेशियो भी बहुत ही ना के बराबर है, zero point one, zero point two ऐसा कुछ है शायद, मेरे को एग्जैक्ट नहीं पता है एवरेज। तो INDEX FUND, इंडेक्स के अलावा जो अदर्स फंड है वहां पे मैनेजमेंट को थोड़ा बहुत चार्ज एक्स्ट्रा, बहुत ही मिनिमल सा 0.5 का डिफरेंस होगा, 0.5%, 0.75%, 1% हो गया, 1.1% हो गया, ऐसा करके एक्सपेंस रेशियो, रेशियो रहता है, ठीक है। मान लो अगर आपका 1 लाख का गेन हुआ, एक लाख, अ, दस लाख का गेन हुआ, ठीक है, उनमें से 1% आपको मैनेजमेंट को देना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आपको आपका पैसा वो अच्छे तरीके से उनका दिमाग लगा के अच्छे तरीके से डाइवर्सिफाई करके पो-, उनका हिसाब से अच्छा रिटर्न आपको बना के दिया, तो इसलिए, आ, जो है न, उनको थोड़ा सा एक्स्ट्रा ज़्यादा चार्ज देना पड़ता है INDEX FUND का, लेकिन वो चार्ज जैसे कि मैंने बोला बहुत ही मिनिमल है। अब देखो, अब बात आती है कि किन को INDEX FUND में INVEST करनी चाहिए और किन को जो अदर्स, जो अदर्स जो EQUITY FUND है उन, उन पे INVEST करनी चाहिए। बात बहुत ही सिंपल है, अगर आपको sharemarket के बारे में कुछ भी नहीं पता, म्यूचुअल फंड के बारे में कुछ नहीं जानते हो, बिल्कुल नए नए आए हो, तो आप मतलब कुछ सोचो ही मत, ठीक है। अगर ये आप वीडियो देख भी रहे हो तो बिल्कुल कुछ सोचो ही मत। अगर आपको कुछ पता नहीं है, 100 से लेके 500 से लेके 1000 रुपए तक एक INDEX FUND में एसआईपी स्टार्ट कर दो। उसके बाद से जैसे ही आपका पैसा मार्केट में लगा हुआ है तो आपको ना चाहते हुए भी आपका इंटरेस्ट जग जाएगा मार्केट के बारे में जानते हुए कि नहीं मेरा पैसा लगा हुआ है तो थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करते हैं कि क्या कैसे कुछ काम करता है। जब तक आप INVEST करके स्टार्ट नहीं करोगे तब तक आपका इंट-, जानने के बारे में इच्छा नहीं होगी। सीधी सी बात, मैं अगर फोर्सफुली सीखना चाहते हो और सीखना जरूरी भी है तो मैं बोलूंगा कि अगर आप बिल्कुल नए हो तो आप INDEX FUND में एक एसआईपी स्टार्ट कर दो। जैसे ही आपका लॉस होगा तो आपको देखना पड़ेगा, आपका दिमाग हिल जाएगा कि यार लॉस हो रहा है, तो आपको जानने का मतलब थोड़ा कोशिश करोगे आप जानने के लिए। अब जैसे ही एक छह महीना एक साल हो जाएगा, आपको मतलब थोड़ा बहुत तो नॉलेज हो ही जाए-, जाएगा। INDEX FUND को छोड़ दो, INDEX FUND से स्विच करके कोई भी एक अच्छा मिड कैप स्मॉल कैप पे INVEST कर दो उस पैसे को, क्योंकि मिड कैप स्मॉल कैप में ही पैसा बनेगा। लार्ज कैप हाँ रिस्क कम है, लेकिन मिड कैप स्मॉल कैप में रिटर्न ज्यादा है, रिस्क तो थोड़ा ज्यादा ही होता ही है, मतलब टर्म्स एंड कंडीशंस पे ये market, sharemarket is subject to market risk. तो बात यह है कि आपको कुछ भी मार्केट के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप INDEX FUND में रह जाओ, ठीक है, बस। और जो है स्मॉल कैप का, और हाँ, और एक बात आती है जो मैं बताना कि भूल गया था मैं, INDEX FUND जैसे ही नाम सुनते तो स्मॉल कैप मिड कैप तो अच्छा रिटर्न दे रहा है, तो आपका ये मन में सवाल आएगा कि स्मॉल कैप इंडेक्स में कर दूं, फिर स्मॉल कैप पे तो ज्यादा रिटर्न आता है, मिड कैप इंडेक्स पे कर दूं, मिड कैप पे तो ज्यादा रिटर्न आता है। एक चीज ध्यान में रखना, स्मॉल कैप में बहुत सारे कंपनी है, 250 शायद कंपनी है, ग्रो का शायद रिसेंट एनएफओ लॉन्च हुआ था 250 इंडेक्स का। तो जितने भी स्मॉल कैप और मिड कैप एनएफओ तो उस पर तो करना ही मत। अगर आपको करना है तो निफ्टी 50 इंडेक्स पे तो करो, ठीक है, वो मतलब उसका पूरा का पूरा कोर बिजनेस का, जो sharemarket का कोर चीज है ना, वो 50 कंपनी है, तो उसमें INVEST करो, उस पर पैसा सेफ है आपका, रिटर्न भले ही थोड़ा कम है लेकिन उस पर पैसा सेफ है आपका। लेकिन स्मॉल कैप इंडेक्स पे क्या है, उस पर कुछ भी आता पता नहीं रहेगा आपका। 250, 250 कंपनी है और आ, बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी रहेगा, और 250 स्टॉक्स में से कैसे क्या करोगे आप पैसा, मतलब स्मॉल कैप में तो कुछ ही गिने चुने स्टॉक्स है जो आउट परफॉर्म करते हैं, तो उसी हिसाब से स्मॉल कैप मिड कैप का इंडेक्स पे तो बिल्कुल भी INVEST मत करो। खैर मैंने गलती से एनएफओ में अप्लाई कर दिया था, बाद में पता चला कि ऐसा कुछ हाल है, ठीक है। तो इंडेक्स में INVEST करना ही है तो कुछ लार्ज कैप वाला इंडेक्स में INVEST करो, बाकी तो नहीं है, बाकी मतलब नहीं, मतलब बाकी जो है अगर स्मॉल कैप मिड कैप पे INVEST करने का इच्छा ही है आपको, तो आपको कोई भी एक कंपनी का जहाँ पे एक अच्छा मैनेजमेंट है, जहाँ पे एयूएम ज़्यादा अच्छा है, तो वहाँ पे जाके आपका एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो। बस इस वीडियो में इतना ही है। INDEX FUND और जो अदर्स EQUITY FUND है जो लार्ज कैप मिड कैप वाला है, इस वीडियो में उतना ही बताने की कोशिश किया हूँ। अगर वीडियो पसंद आया और कुछ भी सीखने को मिला आपको तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कभी अगली वीडियो पे कोई अगली टॉपिक के साथ। चलो बाय।